वो जो कहते हैं ना कि कभी आकर मिलो हमसे, उनसे कभी पूछो तो सही। यार, जितना हमें बुलाते हो रोज़ कि आ जाओ आ जाओ, कभी तो आ जाओ, उतना खुद भी तो आकर मिल सकते हो एक बार। एक फ़ोन भी कर सकते हो, या वो जो तुम करना भूल गए हो, यानी खत लिखना, वो भी तो लिख सकते हो। हाँ ठीक है, माना कि व्हाट्सएप का ज़माना है और सोशल मीडिया पे सब कुछ है, लेकिन फिर भी उन पुराने खतों की बातें कुछ और ही हुआ करती थी, कुछ अलग सी हुआ करती थी। हेलो, हाय, नमस्ते और पैलाग उत्तराखंड। वो जो अक्सर कहते हैं ना कि चलो यार, कभी तो मिलने आ जाओ तुम भी, और फिर कहते हैं कि मिलकर बैठेंगे और खूब बातें करेंगे, वो बातें जो शायद हम भूल रहे हैं या वो बातें जो शायद पहले गुदगुदाया करती थी और आज शायद ज़्यादा गुदगुदाएँगी। पर उनसे कभी पूछना, यार एक फ़ोन तो कर सकते हो, फ़ोन नहीं तो कम से कम वो चीज़ें कर सकते हो, वो बात कर सकते हो जो तुम भूल चुके हो। समझ गए ना? यानी कि खत लिखना। कभी उठाकर देखो कलम और कोरे कागज़ को उठाकर देखो, देखना कि किस तरह से वो तुमसे बातें करने लगते हैं और तुम्हारे जज्बात खुद ब खुद उस कोरे कागज़ को रंगीन करने लगते हैं। और जब ऐसा होने लगता है तो सचमुच वो दिन याद आते हैं, वो जिंदगानी याद आती है जो शायद हमने साथ बिताई होती है और या जिसको बिताने की ललक हमारे में होती है। कभी देखा है आपने कोई भी खत उठाकर अगर हम देखते हैं तो एक एक उसमें एक पार्ट वो होता है जो हम जी चुके होते हैं और एक अपने आप से उसमें से पर्दा हटता है और फिर एक पतला सा पर्दा पड़ता है जिसके उस पार वो दिन होते हैं या वो जज्बात होते हैं जो हम जीना चाहते हैं, या यूँ कहें कि मिलकर जीना चाहते हैं, एक साथ जीना चाहते हैं। तो जो आपसे कहे ना कि कभी आकर मिलो हमसे, उनसे कहना ये बात कि कभी सुनो अपने दिल की। और ये जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया यानी कि सोशल मीडिया, ये जो माध्यम है इलेक्ट्रॉनिक के और जो सोशल मीडिया है, इससे कभी निकल कर थोड़ा सा बाहर आओ। ये नहीं कह रहे हैं कि निकल कर बाहर आओ क्योंकि ये आज की डिमांड है और आज का ये वर्तमान है, लेकिन कभी एक कलम उठा कर देखो, उस स्याही में डुबो कर देखो उस निब को, और उसके बाद जब अपने हाथ चलाओगे तो देखना कैसे जज्बात निकल कर आते हैं। उस कोरे कागज़ को एक एक अलग सी ज़िंदगी भर देते हैं कोरे कागज़ में वो जज्बात। तो चलिए कुछ याद कीजिए अपने उन दोस्तों को, अपने उन साथियों को या अपने घर वालों को, और उठाइए कागज़ कलम और लिख डालिए आज ही एक ऐसा खत जिसमें आपके जज्बात हों और जिसमें आपकी ज़िंदगी की बयानगी हो, रवानगी हो, और फिर आपसे हमारी भी मुलाकात हो। तो चलिए आप लिखिए, हम भी लिखते हैं, क्या पता ख़तों की दुनिया फिर से उन जज्बातों को लेकर हमारे बीच आ जाए। क्या कहते हैं?